Options Trading का एक जो सबसे बड़ा सीक्रेट है कि एक बार जो प्रॉफिट आपका हो गया, वो प्रॉफिट हुआ पैसा आपको बिल्कुल भी फिर मार्केट में नहीं देना है। एक बार अगर जो आपका प्रॉफिट हो गया उस प्रॉफिट को तो बिल्कुल भी मार्केट को नहीं देना है। अगर जो आप लोग प्रॉफिट होने के बाद फिर फाइनली लॉस में कर देते हो तो आप समझ लो कि लॉन्ग टर्म के लिए आपका ओवरऑल लॉस का ही जर्नी रहने वाला है। ओवरऑल आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन सकते हो। तो hello everyone, once again very welcome back to an video and options trading के एक और भी वीडियो में आप सभी का स्वागत है। एंड इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Options Trading के सबसे बिगेस्ट मिस्टेक जो कि जिसके कारण आप सभी का हमेशा जो है लॉस होते रहता है, रेगुलर लॉस रहता रहता, होते रहता है, है ना। तो पाँच से छह ऐसे मिस्टेक्स के बारे में बात करने वाला हूं जो कि यार मिस्टेक आप लोग खुद ही, है ना, मैं मतलब अपने तरफ से नहीं, मैं डेली मतलब लाइव सेशन ज्वाइन करता हूं, सभी लोग लाइव सेशन में मेरे ज्वाइन होते हैं, आप लोग भी बहुत सारे लोग जो है जो कि मेरे चैनल पर नए आए हुए हैं, तो मेक श्योर आप मेरे लाइव सेशन में ज्वाइन हो सकते हैं। तो लाइव सेशन में आप लोग खुद ही वो सारे मिस्टेक बताते रहते हो कि भैया मैंने ये मिस्टेक कर लिया, वो मिस्टेक कर लिया, जिसकी वजह से मेरा लॉस हो चुका है। तो अगर जो आप लोग भी Options Trading अभी जस्ट यानी कि स्टार्ट किए हैं, Options Trading आप लोग जस्ट अभी स्टार्ट किए हैं, यानी कि दो दिन पहले, चार दिन पहले, एक सप्ताह पहले, एक महीना पहले आपको Options Trading करना स्टार्ट किए हैं, आप लोग बहुत ही बड़े-बड़े लॉसेस कर चुके हैं। तो किन मिस्टेक्स की वजह से आप लोग लॉसेस करते हो, इन कौन से मिस्टेक्स को बिल्कुल भी नहीं करना है, इसके बारे में बात करने वाला है। इससे पहले अगर जो चैनल पे आप लोग नए हो तो मेक श्योर चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने टैबलेट में वो सारे मिस्टेक्स को मैंने नोट डाउन करा हुआ है ना, यहाँ पे देख सकते हैं चार से पाँच से छह पेज का पीडीएफ मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है, जिसमें कि सारा मिस्टेक्स के बारे में यहाँ पे नोट डाउन करा हुआ है एंड वन बाय वन में सारे मिस्टेक्स के बारे में बताने वाला हूँ, है ना। क्योंकि यार देखो, जब तक आप लोग लॉसेस करते रहेंगे तब तक आपका ओवरऑल प्रॉफिट नहीं हो पाएगा। बहुत सारे लोग हैं जो कि यार अपना एक छोटा मोटा मतलब जॉब करते हैं या फिर आपका एक बिजनेस होगा, उसके बेसिस पे आपका पैसा इनकम आता होगा एंड उसके बेसिस पे आप लोग और भी Options Trading के एज एक साइड इनकम, एज एक प्रॉपर इनकम की तरफ ही आप लोग बनाना चाहते हैं, उससे जो है एक एक्स्ट्रा इनकम सोर्स यानी कि जनरेट करना चाहते हैं। लेकिन आप लोग पैसे लाते हो, आपका फाइनल लॉस हो जाता है, फिर से पैसे ऐड करते हो, फंड ऐड करते हो, फिर से आपका लॉस हो जाता है। तो इस तरीके से आप लोग मिस्टेक करते रहोगे, हमेशा आपका लॉस होते रहेगा। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो मेक श्योर चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मेरी तरफ से Options Trading से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोज आने वाले हैं एंड एक मैं वीडियो का सीरीज ही स्टार्ट करने वाला हूं, जिसमें कि पूरा जो Options Trading, अगर जो आप एक बिगिनर हो तो Options Trading क्या कैसे करना चाहिए और भी पूरा एकदम से एक एक वीडियो आधे आधे घंटे का रहेगा एंड लगभग पूरा आठ से दस वीडियो का एक पूरा सीरीज ही आने वाला है ना। तो मेक श्योर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहला मिस्टेक के बारे में बात करते हैं जो कि है कि टोटल फंड का यूज करना। मान के चलिए आपके पास पचास हजार रुपया है ना, तो पचास हजार रुपया है तो आप लोग क्या करते हो कि सबसे बड़ा मिस्टेक क्या करते हैं जो भी बिगनर ट्रेडर आते हैं कि पचास हजार का पचासों हजार का पूरा एक ही ट्रेड में लगा दिया है ना। तो आपको यार पता है कि एक ही ट्रेड में अगर जो लगा दिया तो पचास का पचासों हजार अगर जो आपने स्टॉप लॉस नहीं लगाया हुआ है तो टोटल का टोटल अमाउंट आपका एक ही ट्रेड में फाइनली पूरा कैपिटल वाइप आउट हो सकता है, पूरा का पूरा लॉस हो सकता है। तो यहाँ पे काम आता है कि पूरे फंड को नहीं यूज करना है। आपके पास अगर जो पचास हजार का अमाउंट है ना तो उसमें से आपको दस हजार पंद्रह हजार का यूज करना है। मान के चलिए दस हजार का आपने यूज किया, दस हजार से आपका पहला ट्रेड में इंटर किया, यानी कि स्टार्टिंग में देखिए आप चाहे जितना भी कुछ कह लो ना, लेकिन स्टार्टिंग में आप अगर जो करोगे तो हमेशा सारे लोगों का जर्नी एक ही जैसा स्टार्ट होता है। जितने भी बड़े बड़े लोगों का देखते हो ना जो कि लाखों रुपया का आपको प्रॉफिट दिखाते हैं कि मेरा आज एक लाख रुपए का प्रॉफिट हो गया, पचास हजार का प्रॉफिट हो गया, दस हजार का प्रॉफिट हो गया, उन सभी का जर्नी भी आपके तरह ही स्टार्ट हुआ था।
है ना। तो ऐसा बिल्कुल भी सोचिए ही नहीं कि मतलब कि मैंने स्टार्टिंग में आया एंड मेरे को स्टार्टिंग में मेरे को प्रॉफिट हो जाएगा, तुरंत में आपको पहले ही ट्रेड में प्रॉफिट होगा। मे भी आपका तुक्का, तुक्का के बेसिस पे आपको पहला ट्रेड में एंट्री हो जाएगा, दूसरा ट्रेड में एंट्री, जो दूसरा ट्रेड में आपका प्रॉफिट हो जाएगा, है ना। इसके बेसिस पे क्या करेंगे, फिर आप फाइट, फंड ऐड करेंगे एंड उसके बेसिस पे फिर फाइनली आपका सारा फंड एक ही ट्रेड में आपने सारा लॉस कर लो, लॉस कर लोगे, है ना। मतलब पहले ट्रेड में आपने पाँच हज़ार प्रॉफिट किया, फिर से पाँच हज़ार प्रॉफिट किया एंड उसके बाद फिर एक ही ट्रेड में आप पचास हज़ार का लॉस कर दोगे। तो यार मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करना, आपको पूरा फंड को यूज, जो यूज नहीं करना है, दस हज़ार को यूज करना है। दस हज़ार में से मान के चलिए एक हज़ार का प्रॉफिट हुआ तो आपका ग्यारह हज़ार हो गया। फिर से फाइनली उस ग्यारह हज़ार, एक हज़ार का जो प्रॉफिट हुआ है उस एक हज़ार के प्रॉफिट में फिर से आपको पाँच हज़ार का आपको रिस्क लेना है एंड पाँच सौ का जो प्रॉफिट है, पाँच सौ का प्रॉफिट को आपको बचाए रखना है, क्योंकि Options Trading का एक जो सबसे बड़ा सीक्रेट है कि एक बार जो प्रॉफिट आपका हो गया वो प्रॉफिट हुआ पैसा आपको बिल्कुल भी फिर मार्केट में नहीं देना है। एक बार अगर जो आपका प्रॉफिट हो गया उस प्रॉफिट को तो बिल्कुल भी मार्केट को नहीं देना है। अगर जो आप लोग प्रॉफिट होने के बाद फिर फाइनली लॉस में कर देते हो तो आप समझ लो कि लॉन्ग टर्म के लिए आपका ओवरऑल लॉस का ही जर्नी रहने वाला है, ओवरऑल आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन सकते हो, है ना। तो पचास हजार का आपके पास अगर जो है तो उसमें से दस हजार का करो, दस हजार का यूज कीजिए एंड दस हजार में से एक हजार का प्रॉफिट होता है, फिर से फाइनली पाँच सौ का, अ, फाइनली रिस्क लेने के बाद फिर से फाइनली एक ट्रेड में एंट्री करना है, फिर से नेक्स्ट ट्रेड में इस तरीके से अगर जो करोगे तो आप एक ओवर, अ, ओवरऑल जो है प्रॉफिटेबल रह पाओगे। अगर जो आपने पचास हजार का पचास हजार यूज कर लिया तो हो सकता है पचास हजार से पचपन हजार हो जाएगा, फिर से पचपन हजार को पूरा यूज किया, फिर से हो सकता है पचपन हजार से पचहत्तर हजार भी हो जाएगा। लेकिन फिर से सेवेंटी फाइव थाउजेंड के पूरा अगर जो यूज करोगे तो समझ सकते हो कि यार ऐसा तो है नहीं कि रेगुलर आपका प्रॉफिट होते रहेगा। सेवेंटी फाइव थाउजेंड को यूज करोगे एक ही ट्रेड में आपका पता चला चालीस हजार रुपये का लॉस हो जाएगा, है ना। चालीस हज़ार का लॉस होगा तो आप सोचोगे यार पचास हज़ार से मेरा तो पचहत्तर हज़ार हो गया था, एंड उसको फिर फाइनली से पचहत्तर हज़ार करने में चालीस हज़ार का भी लॉस फाइनली जीरो हो जाएगा। एंड इस तरीके से आपका पूरा जो है कैपिटल ही वाइप आउट हो जाता है। तो इसीलिए आपको पूरा टोटल फंड का यूज नहीं करना है, आपको स्मॉल अमाउंट का ही आपको यूज करना है। अब यार बात करते हैं दूसरा सबसे बिगेस्ट मिस्टेक के बारे में, जो कि है कि प्रॉफिट के बाद हमारा लॉस हो जाना। अगर जो आप लोग वैसे ट्रेडर में से हो जिसमें कि आपका प्रॉफिट तो होता है, बहुत सारे लोग मेरे चैनल पे लाइव सेशन में जुड़े हुए रहते हैं तो बताते हैं कि भैया मेरा है ना बारह बजे से पहले तक प्रॉफिट होता है, उसके बाद हमारा लॉस हो जाता है। तो अगर जो आपका प्रॉफिट होने के बाद लॉस हो जाता है तो आपके लिए सबसे बिगेस्ट हैप्पी न्यूज एंड सबसे खुशखबरी कि फाइनली अब यार आपका बुरे दिन फाइनली खत्म होने वाले हैं, क्योंकि मैं बताने वाला हूँ स्टॉप लॉस ट्रेलिंग के बारे में। स्टॉप लॉस ट्रेलिंग क्या होता है, सबसे पहले तो एक स्टॉप लॉस होता है कि स्टॉप लॉस मान के चलिए आपने वन फिफ्टी रुपीज के स्ट्राइक प्राइस पे आपने, अ, परचेस किया था, 150 पे आप परचेस करते हो तो आप स्टॉप लॉस लगा देते हो 140 रुपीज पे। एंड खास करके जो लोग बिगनर ट्रेडर हैं, बिगनर ट्रेडर को हमेशा मैं बोलूंगा कि आपको स्टॉप लॉस माइंड में नहीं लगाना है, बल्कि आपको स्टॉप लॉस सिस्टम में लगाना है। यानी कि जो ऐप जो भी आप ब्रोकर को यूज करते हो ना उसका angel one या फिर है ना, एंड एंजल, angel one के लिए जो भी लोग अगर जो बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि भैया सबसे बेस्ट ऐप कौन सा है ट्रेडिंग के लिए, तो angel one सबसे बेस्ट है। angel one मतलब कि हैंग भी नहीं करता है, आप जिस समय ट्रेड में एंट्री करोगे उसी समय आपका ट्रेड पंच भी हो जाएगा एंड जैसे फाइनली आप लोग सेल करोगे तुरंत में आपका प्रॉफिट तुरंत में होकर के आपका से, अ, फाइनली आपका ट्रेड फाइनली, अ, प्रॉफिट आपका फाइनली आ जाएगा, है ना। तो इस तरीके से angel one का यूज कर सकते हो। angel one के में बहुत ही ईजी है, बाकी उसका इंटरफेस भी बहुत ही ईजी है। अगर जो आप एक बिगिनर ट्रेडर हो तो angel one सबसे बेस्ट है। तो angel one का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, angel one से अकाउंट आप लोग खुलवा सकते हो ताकि उससे जो आपका बहुत ही अच्छे से प्रॉफिट फाइनली कर पाओगे, आप लोग अच्छे से ट्रेड कर पाओगे, है ना। तो यहाँ पे मैं बता रहा था स्टॉप लॉस ट्रेलिंग के बारे में। स्टॉप लॉस सबसे पहले तो आपको होता है कि मान के चलिए एक सौ पचास पे आपने एंट्री किया, एक सौ रुपया पे आप स्टॉप लॉस सबसे पहले लगा देते हो। तो ये होता है एक स्टॉप लॉस। एक होता है स्टॉप लॉस ट्रेलिंग करना। स्टॉप लॉस ट्रेलिंग क्या होता है कि मान के चलिए कि आपने 150 पे एंट्री किया, 150 पे आपका स्टॉप लॉस मतलब हिट नहीं हुआ, आपके साइड मार्केट गया कि 150 से 160 रुपया हो गया, तो अब जो है 140 पे आपका स्टॉप लॉस नहीं रहेगा। अब स्टॉप लॉस ट्रेल होकर के जहां पे आपने एंट्री किया था 150 पे आपने एंट्री किया था, 150 पे अब एंट्री हो जाना चाहिए, ताकि अगर जो 160 रुपये से अगर जो मार्केट फिर रिवर्स भी करे तो पर भी आपका लॉस नहीं हो, एटलीस्ट आप कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाओ। उसके बाद फिर 160 से मान के चलो कि 180 पे पहुंच गया, तो 180 पे पहुंच गया तो आप, आपका जो स्टॉप लॉस 150 पे नहीं रहना चाहिए, आपका 150 से फाइनली 170 पे पहुंच जाना चाहिए, ताकि आपका 180 से जब मार्केट रिवर्स करे तो आपका 150 पे आपने परचेस किया था, 170 पे आपका एग्जिट हो जाए। 20 पॉइंट का यानी कि 20 रुपीज का स्ट्राइक प्राइस जो आपका प्रॉफिट होगा वो आपका प्रॉफिट ही रहे आपका वो फाइनली, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एकाएक कैंडल फाइनली रिवर्स होता है एंड एक ही कैंडल में फिर फाइनली जहां पे आप एंट्री करते हो वहीं पे आ जाता है मार्केट। तो इसीलिए स्टॉप लॉस ट्रेलिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टॉप लॉस को हमेशा ट्रेल करते जाना है, जैसे जैसे आपके साइड मार्केट जाता जाए ना वैसे वैसे स्टॉप लॉस को आपको ट्रेल करते जाना है, ताकि आपका ओवरऑल जो है आप लोग लॉस में भी नहीं रहोगे एंड हमेशा आपका प्रॉफिट होगा। क्योंकि सबसे बिगेस्ट मिस्टेक ही यही होता है, ऐसा नहीं कि मार्केट प्रॉफिट नहीं देता है। लोगों का सबसे बिगेस्ट मिस्टेक क्या होता है कि यहाँ पे लालच होता है कि यार एक सौ अस्सी रुपया हो गया अब तो दो सौ रुपया हो जाएगा, तो बिल्कुल दो सौ रुपया भी होता है, लेकिन क्योंकि आपने माइंड में या फिर सिस्टम में आपने स्टॉप लॉस ट्रेल करके नहीं रखा है, एक कैंडल ऐसा बनता है कि दो सौ रुपया एक सौ पचास का प्रीमियम जो दो सौ रुपया हो जाने के बाद फिर से फाइनली एक सौ एक सौ पचास पे आ जाता है एंड आप लोग स्टॉप लॉस ट्रेल नहीं करते हो, इसकी वजह से फाइनली आपका सारा का सारा जो प्रॉफिट होता है वो फाइनली लॉस में कन्वर्ट हो जाता है। तो स्टॉप लॉस को आपको ट्रेल करना है। नेक्स्ट बताते हैं कि स्ट्रेटजी विदाउट ट्रेड है ना, स्ट्रेटजी यार बिल्कुल भी यानी कि विदाउट मतलब कोई भी strategy, sorry trade without strategy है ना, मतलब कि ट्रेड विदाउट मतलब कुछ भी स्ट्रेटजी है ही नहीं। मैं तो मेरे को तो लग रहा है कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाएगा, तुरंत में आप एंट्री कर लेते हो, फिर पता चलता है कि आपने है ना रेजिस्टेंस पे आपने ट्रेड पंच कर दिया था, रेजिस्टेंस से मार्केट जैसे आपने एंट्री किया तुरंत में फाइनली मार्केट नीचे आने लगा, है ना। तो इस तरीके से विदाउट आपको आपके पास सर एक स्ट्रेटजी होना चाहिए, आपका एक सॉलिड रीजन होना चाहिए, है ना, कि हाँ यार मैं यहाँ पे एंट्री कर रहा हूँ तो मेरा ये पॉइंट ऑफ व्यू है। या फिर आप टाइम फ्रेम, बहुत सारे यार ट्रेडिंग स्ट्रेटजी होता है, मैंने एक बिग बार कैंडल स्ट्रेटजी मैंने बताया हुआ है, है ना, टाइम फ्रेम के बेसिस पे स्ट्रेटजी होता है, नाइन थर्टी स्ट्रेटजी हो गया, टू ट्वेंटी पी एम स्ट्रेटजी हो गया, थ्री पी एम स्ट्रेटजी हो गया, है ना। उसके बाद फिर बहुत सारे लोग इंडिकेटर के बेसिस पे करते हैं, तो इंडिकेटर के बेसिस पे हो गया, या फिर आप प्राइस एक्शन फॉलो कर सकते हो, या फिर आप रिवर्सल पे प्लान कर सकते हो, है ना। तो इस तरह से बहुत सारे स्ट्रेटजी होता है, डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटजी, यानी कि कोई ना कोई सिंपल से बात में बोलूं तो आपका कोई ना कोई एक रीजन होना चाहिए ट्रेड में एंट्री करने के, विदाउट ऐसे ही नहीं कि मार्केट में बस बैठे हुए हैं चलो यार मार्केट में एंट्री कर लेते हैं ना, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहिए। आपके, आपका एक वैलिड रीजन होना चाहिए कि हाँ मैंने एक सेटअप बनाया हुआ, उसी सेटअप को आपने, जिस सेटअप को आपने बैक टेस्ट करा हुआ है, जिस सेटअप पे आप डेली ट्रेड करते हो वहीं पे आपको ट्रेड करना है, अदरवाइज बिल्कुल भी ट्रेड में जबरदस्ती का एंट्री नहीं करना है, क्योंकि अगर जो जबरदस्ती करोगे तो मार्केट आपको एक बहुत बड़ा लॉस देगा, है ना। तो ये हो गया एक आपका वैलिड रीजन होना चाहिए। उसके बाद फिर अब बात करते हैं लॉन्ग टाइम पोजीशन को होल्ड करना। सबसे फोर्थ सबसे बिगेस्ट मिस्टेक की लॉन्ग टाइम के लिए पोजीशन को होल्ड करना।
आपको पता होना चाहिए कि Options Trading में आपको जो फास्ट मूवमेंट चाहिए हो रहा होता है, हम लोग क्या है कि ऑप्शन बायर हैं, है ना, जो बड़े-बड़े लोग हैं यानी कि करोड़ों रुपया के साथ कर रहे हैं ना, वो लोग ऑप्शन सेलिंग करते हैं। तो वो लोग ऑप्शन सेलिंग करते हैं तो वो लोग क्या करते हैं कि मार्केट को साइडवेज कर देते हैं, यानी कि जहां पे आपने एंट्री किया है वहां से मार्केट आपकी अपोजिट साइड भी अगर जो दो चार पांच पॉइंट जाएगा ना तो पर भी आपका प्रीमियम मूव नहीं करता है एंड आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। या फिर मार्केट अगर जो थोड़ा बहुत दस पॉइंट मूव ही किया है तो पर भी आपका जो प्रीमियम है जहां पर आपने एंट्री किया था प्रीमियम वहीं पर रह जाता है। क्यों? क्योंकि आपका इसमें टाइम का भी वैल्यू होता है। आपको एंट्री करते टाइम ट्रेड, ट्रेड में जब एंट्री करते हो ना तो आपका दो चीज तो आप सोच लेते हो कि है ना हमारा स्टॉप लॉस यहाँ पे है, हमारा टारगेट यहाँ पे है, लेकिन दो चीज के अलावा एक और चीज आपको सोचना है जो कि आपको टाइम के बारे में भी सोचना है कि मेरे को इस ट्रेड में कितने टाइम के लिए मेरे को रुकना है। ऐसा नहीं कि पूरा दिन भर है ना मार्केट पूरा साइडवेज हो गया, एक ही ट्रेड में पूरा दिन आपने निकाल लिया। बहुत सारे लोग तो और भी मतलब अगले दिन के लिए भी ट्रेड को होल्ड कर लेते हैं कि है ना आज नहीं हुआ ओवरनाइट मेरा मतलब कि प्रॉफिट हो जाएगा। एंड उसमें क्या होता है कि आपका एक बहुत बड़े रिस्क में पड़ते हो एंड बहुत बड़ा आपका फाइनली नुकसान होता है, सारा का सारा कैपिटल आपका वाइप आउट हो जाता है। पता चले कि आपने कॉल में एंट्री बनाया हुआ था, कल मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हुआ, दो सौ पॉइंट गैप डाउन ओपनिंग हुआ, रातों रात कुछ ऐसा न्यूज आया जिसकी वजह से। तो सबसे पहले तो आपको बीटीएसटी बिल्कुल भी नहीं करना है, ओवरनाइट के लिए होल्ड नहीं करना है एंड उसके साथ साथ आपको टाइम यानी कि ज़्यादा टाइम के लिए नहीं रुकना है, क्योंकि ऑप्शन बायर के लिए थीटा डीके होता है, मार्केट में टाइम का भी वैल्यू होता है। एंड खास करके एक्सपायरी दिन के नज़दीक है ना, BANKNIFTY की बात करूं तो BANKNIFTY का वेडनेसडे को एक्सपायरी होता है, NIFTY का थर्सडे को एक्सपायरी होता है। तो वेडनेसडे के दिन तो और भी मतलब आधा घंटा भी अगर जो मार्केट टाइम स्पेंड कर लिया ना तो आप जहां पे एंट्री किए थे भले ही वहीं पे मार्केट है या फिर पांच पॉइंट दस पॉइंट आपके साइड में मार्केट जाएगा, लेकिन फिर भी प्रीमियम में आपका स्ट्राइक प्राइस वहां पर प्रीमियम नहीं आपका बढ़ पाएगा। तो इसीलिए टाइम का भी वैल्यू यहाँ पे होता है ऑप्शन बाइंग में। आपको और हम लोग ऑप्शन बायर को क्या चाहिए कि जैसे ही हमने एंट्री किया तुरंत में उसके जस्ट अगले एक से दो कैंडल में हमारे साइड मार्केट जाना चाहिए। अगर जो एक से दो कैंडल में नहीं जाता है तो कहीं ना कहीं आपका टाइम का वैल्यू फिर कम होते रहता है एंड इसकी वजह से फाइनली आपका लॉस होते रहता है। तो ये आपको लॉन्ग टर्म के लिए आपको होल्ड नहीं करना है एंड आपको नेक्स्ट डे के लिए तो बिल्कुल भी रातों रात के लिए, मतलब ऐसा नहीं कि रातों रात के लिए होल्ड करना है, मतलब कि कई बार ऐसा होगा कि लक के बेसिस पे आपका हो जाएगा, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपका फाइनली लॉस ही होता है। उसके बाद फिर आप नेक्स्ट बात करते हैं कंपलसरी ट्रेडिंग या फिर ओवर ट्रेडिंग, है ना। आप लोग यार कि मतलब कि है ना मार्केट में बैठे हुए यार कि मार्केट साइड में यार मेरे को है ना मजा, मजा नहीं आ रहा है, अंदर से मजा नहीं आ रहा है, जब तक पीएनएल हमारा या फिर ग्रीन या फिर रेड नहीं दिखता है ना तब तक हमें मजा नहीं आता है। तो हम लोग है ना उस मजे के लिए ट्रेड में जबरदस्ती का एंट्री कर लेते हैं। मार्केट जबकि आपको दिखा रहा होता है कि देखो मैं है ना एक बॉक्स में मार्केट चल रहा है, एक फाइनली ट्रेंड लाइन एक रेंज बना लेगा मार्केट, है ना, एक ट्रेंड लाइन ऊपर से सपोर्ट रेजिस्टेंस में बस जो है बीस पॉइंट में मार्केट मूव करता रहेगा, है ना, लेकिन फिर भी एक चैनल में मार्केट मूव करता रहेगा। तो ये सब क्या होता है कि ये सब टाइम पास करने के लिए होता है। प्रीमियम को थीटा डीके यानी कि थीटा डीके जो कि प्रीमियम होता है ना वही आपका प्रीमियम गला रहा होता है मार्केट, है ना, कि आपने जहां पे एंट्री किया है वहीं पे मार्केट रहेगा, उसी बीस पॉइंट में घूमते रहेगा एंड आपका एक सौ पचास पे एंट्री किया है मार्केट वहीं पे है, फिर भी आपका एक सौ पचास रुपये में आधा घंटा अगर जो आपने वेट किया एक सौ चालीस रुपया उसका वैल्यू हो जाएगा उस प्रीमियम का, है ना। तो आपका दस पॉइंट का आपका लॉस हो गया, आपका स्टॉप लॉस मार्केट आपके अपोजिट नहीं गया फिर भी आपका लॉस हो जाएगा दस पॉइंट का।
है ना। तो जबरदस्ती का ट्रेड नहीं करना है, साइडवेज में नहीं करना है बिल्कुल यार। प्रॉफिट एंड सबसे बिगेस्ट थिंग, एक सबसे बिगेस्ट मिस्टेक कि प्रॉफिट में ज़्यादा आपको क्वांटिटी को ऐड नहीं करना है एंड लॉस को रिकवर करने के लिए ओवर ट्रेड नहीं करना है। बहुत सारे लोग होते हैं ना कि यानी कि प्रॉफिट हो रहा है तो तुरंत में यार चलो बीस, बीस है ना, दस क्वांटिटी और ऐड कर लेते हैं, पाँच क्वांटिटी और ऐड कर लेते हैं, है ना, पाँच मतलब कि क्वांटिटी नहीं, पाँच लॉट और ऐड कर लेते हैं, है ना। तो इस तरीके से यार आप लोग ऐड करते जाओगे एंड मतलब कि हो सकता है कि एक बार दो बार आपका प्रॉफिट हो जाए, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि मार्केट आपके साइड जा रहा होता है, जा रहा होता है, एकाएक ऐसा रेड कैंडल बनता है कि जहां पे आपने एंट्री किया वहीं पे फिर मार्केट आ जाता है, है ना। तो इस तरीके से प्रॉफिट होते जा रहा है तो आपको ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस नहीं हो जाना है एंड आपको क्वांटिटी को ऐड एकदम से पूरा नहीं करने लग जाना है। एंड उसी के अपोजिट फिर आपका कि लॉस को, लॉस को रिकवर करने के लिए लोग आप लोग जो एंट्री करते हो, एंट्री करने के बाद आपका लॉस रिकवर करने लॉस हो गया, पहले ट्रेड में लॉस हो गया तो मेरे को तो आज लॉस हुआ है, मेरे को आज ही इस लॉस को रिकवर करना है। इस लॉस को रिकवर करने के फिर से एक ट्रेड में एंट्री लेते हो, फिर से हो सकता है लॉस हो गया, उसके बाद फिर अंदर से क्या आ जाता है, फिर फाइनली ग्रीडीनेस आ जाता है, फिर लालच आ जाता है कि यार ग्रीडीनेस एकदम से है ना कि नहीं यार आज तो मेरा फाइनली लॉस हुआ है, आज ही मेरे को प्रॉफिट चाहिए, है ना। इस तरीके से क्या होता है कि उस दिन एक आपका बहुत ही बड़ा लॉस हो जाता है, है ना। तो आपको लॉस को रिकवर करनी है बिल्कुल भी नहीं करना है। इमोशंस की वजह से आपका लॉस होता है, उसके बाद फिर यार फाइनली इमोशंस आपका कंट्रोल नहीं हो पाता है, फिर आप ओवर ट्रेड करने लगते हो एंड एक बहुत ही बड़ा लॉस हो जाता है। छठा सबसे बिगेस्ट मिस्टेक कि भाई साहब मैं यार लाइव सेशन में आता हूँ, सारे लोग बोलते रहते हैं भैया मेरा है ना ट्यूशन का पैसा था मेरा फाइनल लॉस हो गया, कोचिंग का पैसा था मेरा लॉस हो गया, है ना, मैंने इस काम के लिए रखा हुआ था मेरा लॉस हो गया। बहुत सारे लोग जो लोन लेकर के पैसा, लोन लेकर, लोन लेकर के आप लोग ट्रेड करते हो, है ना। तो ये सब जो पैसा होता है ना वो आपका इमोशंस का पैसा होता है, उसमें जो आपका इमोशंस इन्वॉल्व रहता है। एंड Options Trading में आपको पता है कि एक बिजनेस की तरह है, ऐसा नहीं है कि आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा। जिस समय आपने एंट्री किया उसी समय आपका प्रॉफिट का भी चांस है एंड उसी समय आपका लॉस का भी चांस है। तो बिल्कुल भी लोन लेकर लेकर के या फिर आपका कोचिंग का पैसा हो, ट्यूशन का पैसा हो, है ना, आपके कॉलेज का पैसा हो, ये सब पैसा बिल्कुल भी नहीं यूज करना है। अगर जो ये सब पैसे को यूज करोगे तो एक बहुत बड़े मुसीबत में पड़ोगे एंड मतलब कि यार अंदर से बिल्कुल बिखर जाओगे, है ना। मतलब आप लोग फील करते होंगे अगर जो आपने किसी ने भी यूज किया है ऐसे पैसे को तो, है ना, मतलब बिल्कुल यार बिखर जाते हैं। मतलब लाइव सेशन में आया हुआ रहता हूँ पूरा एकदम से रोने का इमोजी सेंड कर रहे हैं, प्लीज भैया हेल्प कर दो, प्लीज सर हेल्प कर दो, भाई लोग प्लीज मेरे को हेल्प कर दो, मैं कहीं के नहीं रह गया, है ना। तो ऐसे पैसे को बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं यूज करना है, है ना। ऐसे पैसे को यूज करोगे, लोन लेकर के यूज करोगे तो हमेशा इसमें इमोशंस इन्वॉल्व रहता है। जैसे ही आपका एक जो है ट्रेड में लॉस जाएगा, उसके बाद फिर उस लॉस को रिकवर करने के फिर से वही कि एक ही दिन में मेरे को सारा पैसा रिकवर करना है एंड उसके बाद फिर एक बहुत ही बड़ा लॉस हो जाएगा, सारा का सारा कैपिटल फाइनली वाइप आउट हो जाएगा। उसके बाद फिर आप फिर है ना फिर मतलब ग्रेडीनेस पे फिर आप नेक्स्ट ट्रेड में एंट्री करते हो, फिर आप स्ट्रेटजी पे एंट्री करते ही नहीं हो। फिर आपका एक बार लॉस हो जाने के बाद फिर हमारे अंदर बस रहता है कि किसी भी तरीके से मेरा जो लॉस हुआ है वो फाइनली मेरा रिकवर हो जाना चाहिए, लॉस आज ही रिकवर हो जाना चाहिए। तो ये सारे और सारे मिस्टेक है। बाकी आप लोग अगर जो और भी मतलब बहुत दिनों से ट्रेडिंग कर रहे हो, आपके पास अगर जो एक्सपीरियंस है तो आप लोग भी एक दो और भी आ, कुछ भी स्ट्रेटजी के बारे में बता सकते हो, मतलब कि कौन सा ऐसा कुछ ऐसा हैबिट है जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, Options Trading में ये मिस्टेक नहीं करना चाहिए, तो आप लोग कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो ये यार पाँच से छह मिस्टेक है जो कि बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। लास्ट में यार मैं यही बोलूंगा कि आप सभी लोग यार Options Trading अगर जो करते हो, कहीं ना कहीं सुने होंगे किसी का प्रॉफिट का पीएनएल आपने देखा होगा कि यार लाखों करोड़ों रुपया वहां से प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं, यह है ना, आज गाड़ी खरीद लिया, कल घर खरीद लिया, वो सब ठीक है, वो सब सारे लोगों का, लेकिन जर्नी जो होता है लॉस से ही होता है। तो अगर जो आपके पास ठीक है, आप लोग यार मतलब कि स्टार्ट करते हो तो बहुत सारे लोग जॉब का जो इनकम होता है, जॉब से सैलरी बचाते हैं, है ना, बचा के उसके बाद फिर फाइनली आप लोग यूज करते होगे।
तो आप लोग यार मैं बार बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि बिल्कुल भी आपको बहुत ही पहले आप लोग लर्निंग लीजिए, क्योंकि ये पैसा हो सकता है कि है ना, बहुत सारे लोग जैसे मैंने बताया ना कि लोन लेकर के पैसा जो है ट्रेडिंग करते हैं, तो आपका बहुत ही मतलब कमाया हुआ बहुत ही हार्ड वर्क का पैसा है। आपको Options Trading, Trading में पता है कि एक ही ट्रेड में आपका सारा का सारा पैसा लॉस, लॉस हो सकता है, तो इसलिए आप लोग उस पैसे को बहुत ही वाइजली आपको यूज करना है। पहले आप लोग Options Trading को सीखिए, इन सारी चीज़ों को आपको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, देन आफ्टर ही आप लोग प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन पाओगे, है ना। तो ये बहुत यार इमोशनल हो जाता है कि पैसा फाइनल आते हो फिर से आपका लॉस हो जाता है, फिर से आप पैसे फंड, फंड को ऐड कर रहे हो, फिर से फाइनली आपका लॉस हो गया, यानी कि मतलब हमेशा आपका लॉस होते जा रहा है, पूरा एकदम से कैपिटल वाइप आउट होते जा रहा है। तो यार आपका पैसा है, आपका खुद का हार्ड वर्किंग के द्वारा पैसा कमाते हो आप लोग, तो बिल्कुल भी इस तरीके से विदाउट, विदाउट स्ट्रेटजी का, विदाउट रिस्क मैनेजमेंट का, विदाउट ये सारे मिस्टेक्स को करते हुए जा रहे हो, बार बार करते जा रहे हो ये सब मिस्टेक, तो ये मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करना है। बाकी आप लोग टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाना, मेरे चैनल पे जितने भी वीडियो जाते हैं उन सारे वीडियोज का लिंक मिलता है। बाकी और भी जो भी अपडेट आते रहता है, मार्केट में जो भी चीज़ें चल रही होती है, जो भी कुछ न्यूज आता है, सारा मैं टेलीग्राम में अपडेट करते रहता हूँ। इसके साथ साथ angel one में आप लोग जरूर से जरूर अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। angel one में अकाउंट ओपन करवाने का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। angel one सबसे बेस्ट trading app है। angel one में अकाउंट के लिए ओपन, ओपनिंग के लिए लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। बाकी आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो कैसी लगी वीडियो के बारे में आप लोग जरूर से जरूर कमेंट कीजिएगा, जरूर से जरूर आप लोग बताइएगा वीडियो कैसी लगी। एंड आपका और भी कुछ, यानी कि जैसे मैंने बताया कि आप लोग भी कमेंट करके बता सकते हो कि और भी कौन कौन से ऐसे मिस्टेक हैं जो कि बिल्कुल भी Options Trading में नहीं करना चाहिए। बाकी बस इस वीडियो को यहीं पे इन करते हैं guys, thank you so much and wish all the best. हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, किसी नेक्स्ट न्यू एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you so much, wish you all the best, love you all, thank you so much, bye bye.